नमस्कार दोस्तों, आज मैं आप लोग के सामने जो वीडियो लेके आ रहा हूँ ये macbook का है, macbook A1466। ये हमारे किसी कस्टमर से हमारे पास आया था, आज ही आया था। तो इसमें क्या प्रॉब्लम्स थी, कैसे हमने प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट किया, वो इसमें बताने के लिए जा रहा हूँ। सबसे पहले जब हमने इसको डिसम्बल किया, डिसम्बल करने पे क्या मिला सुनील?
बहुत ज़्यादा डस्टी था बोर्ड पूरा।
ये काफ़ी ज़्यादा डस्टी था, काफ़ी ज़्यादा डस्टी था, हमने डस्ट को हटाया। तो जैसे कि रिपेयरिंग का स्टेप्स होता है, पहला स्टेप्स क्या होता है कि आप पहले फिजिकली उसको देखोगे।
फिजिकल
तो फिजिकल जब हमने देखा तो हमें क्या मिला, काफ़ी डस्टी था, कभी शायद ओपन नहीं हुआ था, तो हमने डस्ट को क्लीन किया। रिपेयरिंग का दूसरा स्टेप, जब आप डस्ट को क्लीन कर लेंगे तो क्या होगा,
क्लीन होगा, सारे कंपोनेंट क्लियर हो जाएंगे। उसके बाद में सब आराम से हम देख सकते हैं वन बाय वन कंपोनेंट को।
तो जब हमने सेकंड स्टेप में इसे मदरबोर्ड को देखा है ना, तो हमें एक कैपेसिटर पे क्रैक मिला है ना। ये वीडियो में मैं आपको कैपेसिटर डाल दूंगा, आप ये देख सकते हैं यहाँ पर ये हमारा पहला फॉल्टी कंपोनेंट केवल फिजिकली में मिला हमें। एक कैपेसिटर था जो हमें एक क्रैक लगा था, पोलर कैपेसिटर था, है ना। तो ये हमें दू, एक दूसरी प्रॉब्लम मिली, एक तो आपका डस्टी था, ऊपर से ये क्रैक था, है ना। उसके बाद हमने इस कैपेसिटर को हटा दिया। अब हम बोले कि चलो चलते हैं, अब देखते हैं इसको वोल्टेज लेवल पे, मतलब फिजिकल लेवल लेवल पे हम लोग श्योर हो गए कि प्रॉब्लम आपका सॉर्ट आउट हो गया। फिर हम गए इसको वोल्टेज लेवल पे चेक करने के लिए। वोल्टेज लेवल के लिए हमने सबसे पहले डायग्राम को लिया। तो macbook का जब भी आप डायग्राम के थ्रू टेस्टिंग करोगे तो जैसे हमने जनरली चेक किया तो हम इसको है ना, इसमें हमने सबसे पहले क्या चेक किया, 3.42 जी थ्री हॉट, है ना। दिखाइए 3.42 जी थ्री हॉट करिए, कहाँ पर हमने चेक किया, ये आप देख सकते हैं। ये पहला वोल्टेज था 3.42, ये हमारा परफेक्ट मिला। फिर उसके बाद हम फाइनल विन आउटपुट के लिए गए, है ना, वो भी हमें परफेक्ट मिला। दिखा दीजिए एक बार फाइनल विन आउटपुट, ये देख लीजिए। यहाँ पर हमने यहाँ पर इससे जो भी वोल्टेज सेट कर रखा है ये आप देख सकते हैं, यहाँ पर हमने दे रखा है, तो इससे आया। अब आप हमें ये दिखाइए कि जैसे कि हमारा क्या होता है, बैटरी का जो आउटपुट होता है, बैटरी चार्जिंग का आउटपुट, वहाँ का वोल्टेज चेक करिए, वो हमने कहाँ चेक किया।
आउटपुट सी एल आर पे चेक किया था हमने।
हाँ, तो यहाँ पर देख रहे हैं 8.59 समथिंग आ रहा है, तो यहाँ तक हमें बिल्कुल ओके मिला, है ना। प्रॉब्लम्स क्या थी इस मदरबोर्ड में, ये ओपन नहीं हुआ, मतलब डेड था, डेड की कंडीशन में थी, आ, तो ये प्रॉब्लम आ रही थी। इसके जो ये हम एलईडी देख रहे हैं वो हमारी ग्लो कर रही थी, इसमें कोई दिक्कत नहीं था, ग्लो कर रहा था। तो ग्लो कर रहा था तो हमें लगा कि साइन कहीं ना कहीं 3.42 ओके, 8.5 हमारा ओके होगा, तो 8.5 हमारा ओके था। तो जैसे कि हम जेनरिक लैपटॉप में अपना रिपेयरिंग करते हैं कि हम देखते हैं कि हमारा विन सर्किट अगर ओके है तो फाइनली हम क्या चेक करते हैं, विन के बाद हम देखते हैं अपना थ्री वोल्ट फाइव वोल्ट। तो हमने जब यहाँ पर three volt five volt check किया है ना, कहाँ पे चेक करेंगे दिखा दीजिए एक बार बोर्ड में।
एक फाइव वोल्ट यहाँ पर है
ये देख सकते हैं अभी यहाँ पर फाइव वोल्ट आ चुका है, है ना, थ्री पॉइंट थ्री वोल्ट पे आ चुका है।
और थ्री वोल्ट यहाँ पर है।
ये दोनों ही वोल्टेज नहीं आ रहा था। तो अब आप खुद ही सोचिए कि हमारा विन आउटपुट ओके है जो हमें चाहिए था, बट हमारा थ्री वोल्ट फाइव वोल्ट नहीं आ रहा है, तो सबसे पहले क्या चेक करना है। तो हम गए सीक्वेंस पे। सीक्वेंस पे जैसे कि आप देख पा रहे हैं डायग्राम पे आपको नज़र आएगा, पिन नंबर बता दीजिए, थोड़ा बड़ा करिए डायग्राम को, थोड़ा बड़ा करिए। हाँ, तो यहाँ पर आप देखिए जो हमारी आईसी जो है नॉर्मल आईसी है T P S five one nine eight zero, इसका जो पिन नंबर ट्वेंटी थ्री है विन, यहाँ पर जब हमने चेक किया तो यहाँ पर हमें वोल्टेज का क्या मिला, एक फ्लक्चुएशन जैसा मिला है ना।
फ्लक्चुएशन मिला था।
यहाँ पर वोल्टेज फ्लक्चुएट हो रहा था, कभी वोल्टेज आ रहा था कभी जा रहा था, और वोल्टेज भी प्रॉपर नहीं था, है ना। तो हमें हमारा क्लू मिल गया कि प्रॉब्लम फिर क्या है, कहीं ना कहीं शायद यहाँ पर है। तो यहाँ से हम बैक गए, यहाँ से हम बैक गए, दिखाइए ज़रा एक्चुअल में प्रॉब्लम थी कहाँ पर वो बताएं, वो दिखाइए, है ना। इसको लीजिए, बैक करिए।
पेज नंबर सेवन
हम इसी डायग्राम के थ्रू बैक किए कि आखिरकार ये वोल्टेज आ कहाँ से रहा है, इस चीज़ को हमने देखने के लिए गए। तो आप देखिए
यहाँ से होके ये
पेज नंबर 46 आप देख सकते हैं, पेज नंबर 46 पे यहाँ पर लाइन मिल रही है। चाहिए पेज नंबर 46 पे जाइए। प्रॉब्लम्स क्या थी आप देखिए यहाँ पर। हाँ, अभी देखिए यहाँ पर ये आपको एक सी एस है, है ना। ये तो हमारा वोल्टेज 8.5 वोल्ट परफेक्ट था, दूसरी साइड पे वोल्टेज फ्लक्चुएट कर रहा था, तो प्रॉब्लम क्या ये रहा। तो ये देख सकते हैं ये यहाँ पर है ना, ये रहा हमारा कंपोनेंट जिसको कि हमने यहाँ पर कहाँ नज़र आया हमें बोर्ड व्यू में, ये ये आप देख सकते हैं फ्यूज, फ्यूज था, F seven one four zero fuse था ये, है ना।
ये यहाँ पर नज़र आया ऑडियो में। फ्यूज है।
तो इसकी यहाँ पर प्रॉब्लम आ रही थी, एक साइड तो वोल्टेज ओके आ रहा था, दूसरी साइड में क्या होता फ्लक्चुएट फ्लक्चुएट कर रहा था। तो हमारा प्रॉब्लम का सॉल्यूशन यहीं पर हमें मिला, है ना। मतलब प्रॉब्लम केवल एक फ्यूज की थी, एक फ्यूज की प्रॉब्लम थी, उसको हमने किसी दूसरे स्क्रैप बोर्ड से रिप्लेस कर दिया। अब आप देख सकते हैं हमारा ये बोर्ड रिपेयर हो चुका है। इसको करने में ज़्यादा टाइम नहीं लगा, कितना टाइम लगा, आधा घंटा, आधे घंटे में हमारा केस सॉल्व हो गया, है ना।
हाँ सर।
तो आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारा एम्पेयर भी अच्छा खासा जा रहा है डीसी मशीन का। हमने यहाँ पर ये बूट केबल भी यूज किया हुआ है। अब आप दिखा, दिखा दीजिए डिस्प्ले वगैरह।
बोर्ड हमारा ऑन हो चुका है, डिस्प्ले आ चुका है। आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारा बोर्ड ऑन हो चुका है और डिस्प्ले आ गया है। तो कुल मिला के यही फॉल्ट्स था कि ये आपका डेड कंडीशन हमारे पास आया था, जहाँ से भी आया था वहाँ से प्रॉपर देखा नहीं गया। तो हमने जो नॉर्मल, कोई बहुत बड़ा स्टेप्स नहीं लिया, नॉर्मल स्टेप्स लिया। पहले फिजिकली देखा, फिजिकली में हमें एक कंपोनेंट फॉल्टी मिला। सेकंड में हम नॉर्मल तरीके से जो आपका बिल्कुल बेसिक्स होता है ना, जिस तरह आप जेनरिक लैपटॉप को रिपेयर करते हो उसमें जो जो स्टेप्स लेते हो वही स्टेप्स हमने इस macbook में लिया और वो लिया तो हमारा फॉल्ट मिल गया। बस एक ये फ्यूज का फॉल्ट मिला हमें और इस फ्यूज को हटा के हमने रिप्लेस कर दिया तो हमारी प्रॉब्लम हो गई सॉल्व।